नमस्कार guys, welcome on your Sabkabiologist channel. आज हम स्टडी करेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ living things के part. Living things respire, living things respire करते हैं, living things सांस लेते हैं। आप जैसा कि ये स्लाइड में देख रहे हैं, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम है मैन का। जो ह्यूमन होते हैं वह रेस्पिरेटरी सिस्टम के द्वारा रेस्पिरेशन करते हैं। ये मैन का श्वसन तंत्र है। animals को ज़रूरत होती है oxygen की अपने लाइफ को चलाने के लिए। वे oxygen लेते हैं air से और रिलीज़ करते हैं carbon dioxide. Body में oxygen प्रोड्यूस करता है energy food से, और इस एनर्जी को यूज़ करते हैं एनिमल अपनी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। Animals need oxygen to support their life. They breathe in oxygen from the air and release carbon dioxide. In the body, oxygen produce energy from the food. This energy is used by animal to perform their life function. Animals के पास special organs होते हैं respiration के लिए, जिसका एग्जाम्पल है बहुत से animals जिसमें ह्यूमन भी होते हैं वह रेस्पायर करते हैं lungs के जरिए, और fish रेस्पायर करते हैं gills के जरिए। fish अपने gills के जरिए रेस्पायर करते हैं, उनके पास gills होती हैं। insect और रेप्टाइल जो होते हैं वो रेस्पायर करते हैं through the air tube, air tube के जरिए इन their body, अपने बॉडी में। Animals have special organs for respiration. For example, most of the animals including human respire through the lungs. Fish respire through their gills. Insect and reptiles respire through the air tube in their body. Plants के लीफ में एक तरीके का सुराख होता है जिसके ज़रिए plants respire करते हैं। दिन में plants carbon dioxide लेते हैं और oxygen छोड़ते हैं, लेकिन जब रात होती है तब plants oxygen को लेते हैं और carbon dioxide को छोड़ते हैं। Plants respire through the pores in their leaves. In day they breathe in carbon dioxide and release oxygen, but when it is night they breathe in oxygen and release carbon dioxide.
इसीलिए रात को पेड़ के नीचे सोने के लिए मना किया जाता है, क्योंकि plants oxygen लेते हैं और carbon dioxide release करते हैं, जिसके वजह से पेड़ के नीचे oxygen की कमी हो जाती है। जैसा कि आपको पता है कि ह्यूमंस भी oxygen लेते हैं और carbon dioxide छोड़ते हैं। जब ह्यूमन पेड़ के नीचे सोया होगा और वहाँ पे oxygen की कमी होगी तो ह्यूमंस oxygen कैसे लेंगे? इसलिए रात को पेड़ के नीचे सोने के लिए मना किया जाता है। मुझे लगता है कि ये सब आपको क्लियर हुआ होगा।